आपको सीधा ले चलते हैं और फिर से धोलपूर जाहिस वक्त कॉंग्रेस के अध्यक्ष राहुल गादी जनता को संबोधित कर रहे हैं ओम प्रकाष ची साकेट जी स्टेच पे कॉंगरेस पार्टी के हमारे सब नेता कॉंगरेस के प्यारे कारेकरता भाईयों और भेनो प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुट-बहुट स्वागत इतनी गर्मी में आप आए दूर-दूर से आए मेरी बात सुनने इसके लिए आप सब को दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद और खासतोर से जो महिलाएं आई हैं आपको कश्ट हुआ आपको भी बहुत-बहुत धन्यवाद और मैं आप आई हैं तो मैं आप से ही शुरू करता हूँ पिछले पांच सालों में नरेंद्र मोदी जी ने लाकों करोर रुपए हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों के बैंक अकाउंट में डाला है आपको याद होगा कि नोट बंदी की और आपके घर में से आपके घर में से आपका पैसा निकाला और नीरव मोदी मेहोल चॉक्सी जैसे लोगों को दिया आप से रिला रही हैं सही बोल रहा हूँ ना मैं सही बोल रहा हूँ पांच लाक पच्पन हजार करोर रुपए पंदरा लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने दिये चोड अब देखिए पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस के एकॉनोमेस को बुलाया और उनसे मैंने कहा देखिए नरेंद्र मोदी जी ने पंदरा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालने का वाइदा किया था और हिंदुस्तान के गरीब लोगों ने सपना देखा कि शायद हमारे बैंक अकाउंट में पैसा भी आ सकता है और उसके बाद में धोका देने के लिए नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट खुलवाए मगर उसमें नरेंद्र मोदी जी ने एक रुपया नहीं डाला उल्टा आपका पैसा उससे भी काटा तो पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस के लोगों बुलाया मैंने का देखिए मैं एक बात समझना चाहता हूँ मैं हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहता हूँ मगर मैं हिंदुस्तान के अर्द्विवस्ता को नश्ट नहीं करना चाहता हूँ तो आप पता लगाईए, स्टडी कराईए, दुनिया के सबसे बहतर एकॉनोमिस से पूछिए अगर मैं चाहूँ हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ती के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहूँ तो मैं कितना डाल सकता हूँ मैं जानता हूँ 15 लाग नहीं डाला जा सकता आप मुझे बताओ कितना डाला सकता है डाला जा सकता है, एक शर्थ है अर्द्य विवस्ता का नुकसान नहीं होना चाहिए कुछ दिन पहले मेरे पास वापस आते हैं कागज पे उन्होंने एक नंबर लिख दिया शिताम बरम जी ने कागज पे नंबर लिखा 72,000 मैंने उनसे पूछा कि क्या है ये नंबर 72,000 72,000 कितने लोगों को 72,000 कितने समय में 5 साल में, 10 साल में, 15 साल में सिताम बरम जी कहते हैं राहूल जी हमने पूरी स्टड़ी करा ली है दुनिया के सबसे बहतर एकॉनमेस से पूछा है 72,000 रुपै एक साल के 25 करोड लोगों को अब देखिए माता जी आप देखिए नरेम्र मोधी जी ने 15,000 लाग देने का वाइदा किया जूट हमने पता लगा लिया मैं आपको स्टेज से कहता हूँ 15,000 लाग नहीं दिया जा सकता कुछ भी हो जाए नहीं दिया सकता क्योंकि अगर 15,000 लाग दिया गया हिंदुस्तान की अर्द्विवस्ता नश्ट हो जाएगी और गरीबों को ही नुक्सान हो मगर 72,000 रुपए साल के 3,60,000 रुपए 5 साल के कॉंग्रेस पार्टी 5 करोड लोगों के बैंक अकाउंट में डालने जा रही है अब बात करता हूँ महिलाओं की जो मैं आपको पहले बोलना चाह रहा था अब यहां बहुत सारे पुर्श आये हैं मैं शुरुवात में आपसे माफी मांग रहा हूँ बाद में गुस्सा मत होना 5 करोड परिवारों के बैंक अकाउंट में पैसा जाएगा मगर महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा जाएगा भाई हो बाद में मुझसे मत कहना यह क्या कर दिया मैं इनके बैंक अकाउंट में 5 करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में पाँच साल के तीन लाग साथ हजार रुपए डालने जा रहा हूँ इसके दो कारण है एक मैं हिंदुस्तान के गरीब लोगों को बताना चाहता हूँ माताओं बेहनों को बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे दो हिंदुस्तान नहीं बनेंगे एक हिंदुस्तान होगा अगर नरेंदर, मोधी, नीरव, मोधी, मेहुल, चोकसी, अनेलमानी के बैंक अकाउंट में लाकों करोड रुप़ए डाल सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी 25 करोड लोग, 5 करोड परिवारों के बैंक अकाउंट में लाकों करोर रुपए डाल सकती है और डालेगी अब भाई और बेहनों इससे बहुत जबरदस फाइदा होने वाला है सिरफ उन पांच करोर परिवारों को नहीं मगर पूरे हिंदुस्तान को मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूँ जैसे ही नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की जैसे ही उन्होंने आपके घर में से पैसा निकाला युवाओं के जेब से पैसा निकाला छोटे दुकानदारों के घरों से पैसा निकाला वैसे ही हिंदुस्तान की जनता ने माल खरीदना बंद किया उसके उपर नरेंद्र मोदी ने गबबर सिंग टैक्स लागू किया जो पहले आपके जेब में था बचा था नोट बंदी से वो भी निकाल लिया हिंदुस्तान के लोग माल खरीदना बंद किये पहले आप पैंट शर्ट टूथ पेस्ट आलू के चिप्स जो भी खरीदे थे आपने बंद किया जैसे ही आपने माल खरीदना बंद किया वैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने माल बनाना बंद किया दुकानों ने माल बेचना बंद किया जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियों बंद हुई आपको ही जटका लगा आपके ही बेटों को आपके ही बेटियों को फैक्टरियो कि लोगों ने माल खरीदना बंद किया और आज 45 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में अब जैसे हम न्याई योजना देंगे जैसे ही न्याई योजना चालू होगी जैसे ही पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा उसी दिन आप लोग एक बार फिल मार् कोई शर्ट खरीदेगा ये जो हमारी बहने आई हैं ये साड़ी खरीदेंगी कोई जूता खरीदेगा कोई चपल खरीदेगा साबून टूथ पेस्ट अलू के चिप्स जो भी जैसे ही आप खरीदना शुरू करोगे वैसे ही दुकानदारों की दुकान चालू हो जाएगी जैसे ही दुकान चालू हो जाएगी वैसे ही फैक्ट्रिया माल बनाना शुरू करेंगे जैसे ही माल बनाना शुरू करेंगे वैसे ही आपके बच्चों को उन्ही फैक्ट्रियों में और नई फैक्ट्रियों में रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा ये देखिए कॉंग्र एक्टर में ट्रक में डीजल डाला जाता है वैसे न्याय योजना हिंदुस्तान के अर्ध विवस्ता के एंजिन में सीधा डीजल है न्याय योजना के एकदम बाद चाभी घुमेगी और छटके से हंदुस्तान के यर्द विवस्ता चालू हो जाएगी, आप सब को फाइदा मिलेगा, करोणों युवाओं को रोजगार मिलेगा, मगर आप वहां नहीं रुखना चाहते हैं, भाईयों और बहनों, आपने नीरव मोदी का नाम सुना है, सुना है, ललेट, नाम क्या है ललेट, नीरव, मेहुल अनिल, अनिल अमबानी, इनके नाम आपने सुने हैं, लाकों करोर रुपए इनका करदा माद किया, अनिल अमबानी को राफाइल गोटाले में 30,000 करोर रुपए चौकिदार जी ने दिये, 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, और 22 लाक सरकारी नौक्रियां खाली, बाईयों और बैनों, जैसे ही सरकार आएगी, मैं इसके एच से कहता हूँ, 2 करोड युवाओं को रोजगार, मैं आपको यहां से वाइदा नहीं करूँगा, मैंने निया योजना की बात बोली, और लाकों युवाओं को रोजगार उससे मिलेगा, मगर मैं यहां से आपको गैरंटी करता हूँ, 22 लाग सरकारी नौकरियां एक साल के अंदर कॉंग्रेस पार्टी आपको दे देगे, मैं दो करोड नहीं बोलूँगा, 22 लाग सचा ही बोलूँगा, 10 लाग पंचायतों में युवाओं को रोजगार दिया जा सकता है, 10 लाग युवाओं को हिंदुस पंचायतों में कॉंग्रेस पार्टी रोजगार दिगी, ये काम करा जा सकता है, हमने आप से कहा था, 10 दिन के अंदर कर्जा माफ होगा, और गेलोड जी ने, कमलनाद जी ने, बगेल जी ने, दो दिन के अंदर कर्जा माफ कर दिया, कारवाई शुरू कर दी, एतिहासिक का किया, नरेंद्रमोधी जहां भी जाते हैं, जूट बोलते हैं, किसानों को सही दाम दूँगा, दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा, पंद्रा लाग रुपए डालूँगा, मैं आपको यहां जूट बोलने नहीं आया हूँ, मैं आपको सीधा बता रहा हूँ, प हिंदुस्तान की अर्ववास तक और जंप स्टाट करेगी, बाइस लाग युवाओं को रोजगार दिया जाएगा एक साल में, गस लाग युवाओं को पंचायत में दिया जाएगा, यह मैं आपसे बोल दूँगा, और मैं आपसे यह भी बोलूँगा, कि राजिस्तान की स सरकारी हस्पताल बनाने में, सरकारी कॉलिजे, सरकारी युवर्सिटी बनाने में आपका पैसा जाएगा, और आप अपने बच्चों को कम से कम पैसे में, कॉलिज में, युवर्सिटी में, सॉफ्ट्वेर एंजिनियर, लॉयर, डॉक्टर बना पाऊगी. स्वास का अधिकार के हम बात कर रहे हैं मुफ्त में मुफ्त में आपको दवाई भी दी जाएगी मुफ्त में हस्पतालों में आपका इलाज होगा डिस्ट्रिक्स में ब्लॉक में हस्पताल बनाए जाएगी नवोदे विद्याले खोले जाएगी क्योंकि यह आपका पैसा है भाई और बेनों यह अनिलम मानी का नहीं है मैउल चौकसी का नहीं है और युवाओं की मदद करने के लिए युवाओं की मदद करने के लिए हमने साब बोला है आज राजिस्तान का युवा अगर Business चालू करना चाहता है तो उसे अलग-अलग सरकारी Department से पर्मिशन लेनी पड़ती है एक Department से पर्मिशन लो, दूसरी से पर्मिशन लो, तीसरी, चौती, पाँचमी से पर्मिशन लो पता लगता है पर्मिशन ही लेते गए Business नहीं चालू हुआ हमने कानून बदल दिया है जैसे मारी सरकार आएगी युवाओं को किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट से बिजनस कोलने के लिए कोई पर्मिशन लेने की दरूरत नहीं तीन साल के लिए कोई पर्मिशन लेने की दरूरत नहीं आप अपना बिजनस चालू करो तीन साल बाद जब आपके लिए 30-40 लोग काम करेंगे आपके साथ 30-40 लोग काम करेंगे आपका बिजनस त्यार हो जागा तब आप सरकारी डिपार्टमंट के पास जाएए क्या ही है भाईया हमारा बिजनस है अब हमें परमिशन दीजिए तीन साल बाद आप पर्मिशन देना किसानों से मैं आखरी सवाल पूछना चाहता हूँ हमने एतिहास एक निर्ने लिया बाई और बैनों अने लंबानी जेल में अंदर या बाहर बाहर विजय मालिया अंदर या बाहर मेहुल चौक सी अंदर या बाहर इन लोगों ने लाखों करोर रुपे कर्जा लिया है अने लंबानी का 45,000 करोर रुपे कर्जा वापिस नहीं दिया मेहुल चौक सी का 35,000 करोर रुपे कर्जा सरकारी बैंक से पैसा लिया है वापिस नहीं दिया ये सब लोग बाहर हैं अब भाईयों और बहनों, अगर राजिस्तान का किसान 20,000 रुपए कर्जा लेता है, वापिस नहीं देता है, तो वो बाहर होता है या अंदर, जेल में होता है या बाहर होता है, जेल में होता है, तो किसानों हमने आपके लिए एक नया कानून, 2019 के चुनाओं के एकदम बाद राजिस्तान का हिंदुस्तान का कोई भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा मोधी जी पहले आप अनिलम्मानी को मैउल चोपसी नीरफ मोधी को अंदर कीजिए फिर किसानों की बात कीजिए अगर वो बाहर होंगे तो किसान भी बाहर होंगे हम नया कानून बनाएंगे हिंदुस्तान का एक भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं जाएगा यहाँ पे दोलपुर से करॉली के रेलवे लाइन थी कॉंग्रेस पार्टी उसको ब्रोड गेज करना चाहती थी नरेंद्र मोदी जी चौकिदार ने आपसे भी चोरी की ब्रोड गेज नहीं करने दिया यहाँ पे अभी मुझे बताया गिया है कि चंबल के पानी को यहाँ लाने का एक प्लैन बनाया जा रहा है गेलोड जी उस प्लैन को स्टडी करेंगे और अगर चंबल का पानी यहाँ लाया जा सकेगा तो कॉंग्रेस की सरकार उस पानी को यहाँ आपके लिए लाएगी आप सब को मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ आप दूर दूर से आए इतनी गर्मी में आए तो अभी कॉंग्रेस के देक्ष राहूल गांधी प्रदेश के दौरे पर है और आज सबसे पहले धोलपूर करोली की लोगसबा सीट को साधने के लिए जनता को संबोधित करते नजर आए धोलपूर लोगसबा सीट इसलिए भी महत्यपून बन जाती है क्योंकि लोगसबा के अक्षेतर में निर्वाचन के अक्षेतर में 2008 में अस्थीत्वय में आई और उसके बाद सबसे पहले यहां भाजपा का दबदबा रहा लेकिन उसके बाद चूकि अभी विधानसबा के चुनाव हुए है और धोलपूर करोली लोगसबा सीट में 8 विधानसबा क्षेतर आते जिनमें से 7 पर कॉंग्रेस अपना कबजा जमाया इसलिए भी महत्यपून हो जाती है क्योंकि विधानसबा चुनाव में कॉंग्रेस का दबदबा रहा है और अब देखना ये होगा कि आखिर लोगसबा चुनाव में ये दबदबा कब रहता है चुकि अब 6 मई को राजस्थान में दूसरे चर्ण के मद्दान होने हैं 12 लोगसबा सीटों पर और इसी के तहट मारवाड की सियासत को धोलपूर करोली लोगसबा सीट पर साधने के लिए राहुल गांधी दौरे पर है आपको बता दूँ कि धोलपूर के सेपोव कस्बे में कॉंग्रेस के दक्ष राहुल गांधी अभी जनसभा को संबोदित कर रहे थे संबोदित करते उन्होंने सबसे पहले पहुचने वाले लोगों का अभार जताया और साथ ही ये भी कहा कि न्याई योजना आप सब के लिए एक बड़ी सोगात लेकि आएगी जन्याई योजना की तहट 25 करोड जनता को हर महिने 6,000 रुपए यानि कि सालना बहतर हज़ार रुपए मिलेंगे और ये भी कहा कि मोदी सरकार ने लगतार आप से जूट बोला है लेकिन मैं आप से सिर्फ सच कहना चाहता हूँ और साथ ही राहुल गांधी ने ये भी कहा कि 10 लाख पंचायतों में रोजगार दिये जा सकते हैं उनका सीधा इशारा था कि जैसे ही केंदर में कॉंग्रेस की सरकार बनी वो पंचायतों में 10 लाख रोजगार उपलब्द करवाएंगे और यहां साफ तोर पर हमेशा की तरह राहुल गांधी ने पीएम मोदी पर जमकर निशाना साधा और ये भी कहा मेहूल चौकसी अनिलंबानी इतना करजा लेने के बाद भी खुले आप घुम रहे हैं लेकिन भाजबा जो किसान मातर 20,000 रुपे लोन लेता है उसको डिफॉल्टर साबित करके जेल में डाल देती है तो राहूल गांधी ने कहा कि जैसे ही एक बाद फिर से केंदर सरकार में बने की कॉंग्रेस की तो इस कानून को हटाया जाएगा और किसी भी किसान को डिफॉल्टर साबित नहीं किया जाएगा